हाय अय्या और आस्पिरेंट, आप सबका स्वागत है। ध्यान से सुनेंगे, ये क्वेश्चन आएगा। प्रोफेसर लल्लन सिंह बहुत ही बड़े विद्वान हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, अर्थशास्त्री हैं। उनके कॉलम में बहुत कुछ सवाल छिपे होते हैं। उनके कॉलम के तहत आपको दो सवाल देते हैं। इकोनॉमी में हमेशा कंपटीशन एग्जाम में सवाल आते हैं कि भारत का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, भारत का जो GDP है, सकल घरेलू उत्पाद, उसमें जो तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी सेक्टर प्राथमिक क्षेत्र जिसको कृषि भी कह देते हैं, सेकेंडरी सेक्टर यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर यानी द्वितीय क्षेत्र यानी विनिर्माण क्षेत्र जिसे उद्योग कह देते हैं, और सर्विस सेक्टर सेवा क्षेत्र, इन तीनों का क्या कंट्रीब्यूशन है भारत के GDP में। तो वर्तमान में जो कंट्रीब्यूशन चल रहा है उसके आधार पर देखें तो कंट्रीब्यूशन क्या है। तो भारत के GDP में वर्तमान में ये इन तीनों सेक्टर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी का जो है 54% सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है और 36% जो है नियर अबाउट ये आपका है, 54 हो गया, 15% जो है प्राइमरी सेक्टर का है और जो बच गया वो आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का है, जो यहां आपको क्लियरली दिखा रहा है। अब इसको कैसे समझेंगे समझिए। जो अब बढ़ करके क्या हो गया, ध्यान देंगे, देखिएगा, देखिए यहां लिखा है वर्तमान में GDP में सर्विस सेक्टर का योगदान 24% है, उद्योग का 31% है और 15% योगदान जो है ये हमारा प्राइमरी सेक्टर का है। सबसे ज्यादा 54% सर्विस सेक्टर, 31% मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सेकेंडरी और और तीस, तीसरा जो है प्राइमरी सेक्टर कृषि क्षेत्र, उसका 15% योगदान है। लेकिन 2030 तक जाते जाते सर्विस सेक्टर 58% पे चला जाएगा, 34% पे चला जाएगा सेकेंडरी सेक्टर और 8% पे रह जाएगा प्राइमरी सेक्टर। जरा सोचिए ऐसा होगा तो क्या होगा। तो जरा इससे कनेक्ट करते हैं। लेकिन कौन सा सेक्टर, ये तो इनकम दे रहा है, यानी भारत सरकार के 100 रुपए में, भारत सरकार के 100 रुपए में सबसे ज्यादा कौन दे रहा है? Service sector. कितना दे रहा है फिलहाल? 54। और ये कितना दे रहा है? मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सेकेंडरी 31, और ये कितना दे रहा है? 15 प्राइमरी। लेकिन यही चीजें 2030 में जाके स्थिति बदलेगी और ये बढ़ता जाएगा, सर्विस सेक्टर ग्रोथ कर लेगा, मैन्युफैक्चरिंग भी थोड़ा 34 पे चला जाएगा और ये 58 पे चला जाएगा और ये घट के 8 पे रह जाएगा, जिसका नतीजा क्या होगा जरा देखिए।
अब रोजगार कौन कितना देता है, ये तो हो गया इनकम इतना परसेंटेज देता है। रोजगार सर्विस सेक्टर 27 प्रतिशत, यानी रहेगा अंठावन या है चौवन और दे रहा है 27। जितना वो इनकम जनरेट कर रहा है रोजगार उसका आधा दे रहा है, 27 दूनी चौवन होता है। एक एग्री, अच्छा इंडस्ट्री 24 परसेंट, यानी वो एरिया ले रहा है 31 परसेंट रेवेन्यू और इंडस्ट्री दे कितना रहा है, 24 प्रतिशत रोजगार दे रहा है, जबकि 15 प्रतिशत ही इनकम जनरेट कर रहा है GDP में कौन, और 49 प्रतिशत रोजगार दे रहा है। यानी आज भी भारत के 50 प्रतिशत रोजगार एग्रीकल्चर सेक्टर में है और कल और हाल बुरा होने वाला है। यानी कि समझ लीजिए कि क्या हाल होंगे, 50 प्रतिशत तो बने ही रहेंगे। तो इससे क्या होगा, पर पर्सन इनकम ग्रामीण क्षेत्रों में कम होता चला जाएगा। स्थिति अच्छी नहीं है, स्थिति अच्छी नहीं है। चलिए, तो यह समझ में आ गया, सवाल यहां से पूछते हैं। नेक्स्ट।